Welcome back दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको scooter का spark plug कैसे रिप्लेस करते हैं वो इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ये होता है scooter का spark plug कैप। इसे बाहर की तरफ आप पुल करेंगे तो ये निकल जाएगा। scooter का spark plug बदलना है तो कंपनी की तरफ से फ्री में ही spark plug टूल दिया जाता है। इसकी पहचान होती है पाइप के होता है और इसके नीचे आपको इस तरह के होल मिलेंगे जिसमें ये स्क्रू ड्राइवर आप फंसा के spark plug को ओपन कर सकते हो। इसका जो आगे का हिस्सा है वो spark plug के अंदर जाएगा। ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ये Part 3 है। Hero Maestro Edge की बेसिक सर्विस कैसे आप घर पे करें ये उसका वीडियो है। दो वीडियो ऑलरेडी है जिसका लिंक आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस टूल का ये वाला हिस्सा इसके अंदर साइड जाएगा और जो स्क्रू ड्राइवर है उसको इसके होल में हम फंसा देंगे। ये सारे टूल आपको कंपनी की तरफ से फ्री में दिए जाते हैं जब आप गाड़ी परचेज करते हैं। इसके अंदर फंसा के आपको एंटी क्लॉकवाइज आपको घुमाना है। अगर आपने बहुत लंबे समय से spark plug को ओपन नहीं किया है तो ये बहुत ज़्यादा टाइट होगा, तो आपको ज़्यादा ताकत लगानी पड़ेगी। ये एक बार अगर घूम जाए यानी खुल जाए तो उसके बाद आप हाथों से भी इसको खोल सकते हो। बस इतना ध्यान रखना कि जब ये बाहर निकाल रहे हो आप तो ये इसके इंजन के जो कवर है उसमें ना गिर जाए, क्योंकि अगर ये इंजन के कवर के अंदर गिर गया ना तो फिर आपका काम बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। आराम आराम से इसको खोला जाता है जिससे कि जो थ्रेड है वो डैमेज ना हो। spark plug को देख के आप बता सकते हैं कि इंजन की क्या कंडीशन है। अभी आप ऊपर का हिस्सा देखिए बिल्कुल साफ है, कार्बन डिपॉजिट बहुत कम है। इसका मतलब है कि जो एयर और फ्यूल का मिक्सचर है वो अच्छे से बर्न हो रहा है, जिससे कि कार्बन कम प्रोड्यूस होता है। अगर ये पूरा ब्लैक निकले तो यानी कि जो मिक्सचर है वो अच्छे से बर्न नहीं हो रहा है, ट्यूनिंग की ज़रूरत है इंजन को। spark plug अगर आपको रिप्लेस करना है ना तो आप original spark plug का ही हमेशा यूज करिएगा। लोकल spark plug आपको कभी भी धोखा दे सकते हैं। ये चैम्पियन का spark plug है और इसमें मैं हीरो का original spark plug use करूँगा। ये आपको ऑथराइज डीलरशिप में ही मिलेगा। नब्बे रुपये इसकी कीमत है। और इसके अंदर ना दूसरी कंपनी का spark plug होगा, क्योंकि हीरो जो है वो खुद spark plug नहीं बनाता, लेकिन किसी अच्छी कंपनी को वो हायर करता है जो इसके लिए spark plug बनाती है। ये Boach company का spark plug इसके अंदर से निकला है। मार्केट के अंदर अगर आप लेने जाएंगे spark plug, आफ्टर मार्केट की बात कर रहा हूँ, तो वहाँ पे आपको डुप्लीकेट spark plug मिलने के चांसेस ज़्यादा हैं, क्योंकि डुप्लीकेट spark plug बहुत ज़्यादा मार्केट में बिकते हैं। Original spark plug सिर्फ आपको ऑथराइज डीलरशिप में ही मिलेंगे, वैसे दुकानों में भी मिलते हैं, लेकिन उसके लिए आपको पहचान करना ज़रूरी है कि कौन सा ओरिजिनल है और कौन सा लोकल है। spark plug लेते समय एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि दोनों के साइज सेम हो।
यानी जो spark plug निकला है वो उसका लंबाई बिल्कुल पुराने वाले spark plug के जैसा होना चाहिए, नहीं तो बड़ा spark plug आप लगा दोगे तो इंजन डैमेज हो सकता है, बॉल या पिस्टन में वो टकराएगा। और जो original spark plug की पहचान होती है ना, वो आप देखो तो जो original spark plug है उसमें कुछ प्रिंट किया हुआ आपको मिलेगा, या तो सीरियल नंबर या कंपनी का नाम या कोई डिज़ाइन आपको प्रिंट किया हुआ मिलेगा, और वो मेटल के अंदर प्रिंट होगा, वो मशीन के द्वारा प्रिंट किया जाता है। तो ये original spark plug की एक पहचान होती है जो मुझे पता है। बाकी इतनी एक्यूरेट कॉपी बनती है कि पहचान पाना बड़ा मुश्किल हो जाता है कौन सा ओरिजिनल है और कौन सा लोकल है। spark plug को लगाते समय जो उसका कैप है उसके अंदर हम डब्ल्यू डी फोर्टी को स्प्रे कर सकते हैं। इससे जो भी इसके अंदर कोरोजन या कचरा होगा वो साफ़ हो जाएगा। अगर आपके पास डब्ल्यू डी फोर्टी नहीं है तो आप engine oil का भी यूज यहाँ पे कर सकते हो, या फिर अगर आपके पास वैसलीन है तो उसे भी आप यूज कर सकते हो, इससे कार्बन वहाँ पे नहीं लगेगा। इसके बाद जो हमने टूल देखा था spark plug का, उसी टूल के अंदर इस spark plug को हम फंसा लेंगे। और अगेन जब भी हम इसको अंदर डाल रहे हों इसके थ्रेड के अंदर, तो ये इसके कवर में गिरना नहीं चाहिए, नहीं तो अगर कवर में गिरा तो फिर आपका काम बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, फिर पूरा इंजन का कवर आपको खोलना पड़ेगा। जब ये थ्रेड में फंस जाए तो इसको क्लॉकवाइज में हमें घुमाना है और हाथों से ही इसे टाइट करना है। जब ये पूरा टाइट हो जाएगा ना तो फिर आपको 90 डिग्री घुमा देना है। देखिए scooter का spark plug निकालना और लगाना बहुत ही मुश्किल होता है, बहुत ही कम जगह होती है, इसलिए थोड़ी समय लगता है और दिक्कत भी होती है। पर मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो के माध्यम से आप सीख जाओगे कि spark plug को अकेले लगाते और निकालते कैसे हैं। देखो मैंने इसका स्क्रू ड्राइवर इसी में फंसाया और इसको मैं 90 डिग्री घुमाऊंगा। एग्जैक्ट 90 डिग्री तो नहीं घूमेगा, लेकिन इतना टाइट हो जाएगा कि ये वापस यहाँ से अपने आप खुले ना। और इसे इतना भी टाइट नहीं करना है कि इसकी थ्रेड ही ख़राब हो जाए या spark plug अंदर टूट जाए, क्योंकि अगर अंदर spark plug टूट गया तो फिर आपको इसे खरादिया के पास लेके जाना पड़ेगा, फिर वही इसको खोलेगा। इस वीडियो को आप शेयर ज़रूर करिएगा और लास्ट में इसका हम कैप अंदर लगा देंगे और एक बार हम गाड़ी को स्टार्ट करके देखेंगे। इस पोजीशन में इसका कैप लगेगा नीचे की साइड, यहाँ पे आप देख लो एक बार। और हम इसे अब स्टार्ट करते हैं। तो ये था तीसरा पार्ट जिसमें मैंने आपको spark plug बदलना बताया। नीचे कमेंट करके मुझे बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।